चलो जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑल। तो आज हम करने जा रहे हैं चैप्टर नाइन एंड चैप्टर नाइन है भैया consequences for breach of contract. देखो बेटा, हमने शुरू में पढ़ा कि कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जो होता है वो बेसिकली बेस कर रहा होता है रेसिप्रोकल प्रोमिसेस के ऊपर, मतलब दोनों पार्टीज ने परफॉर्म करना होता है, दोनों पार्टीज का कोई ना कोई आ, होता है, मतलब दोनों पार्टीज ने जो प्रॉमिस एक दूसरे के साथ किया होता है, जो एक दूसरे की कंसिडरेशन बन रही होती है, दोनों ने परफॉर्म करना होता है। तो लिहाजा हम बड़ी डिटेल में पढ़ चुके हैं बेटा कि in order to get discharge from the liability both parties have to perform their respective promises. तो लिहाजा अगर कोई पार्टी परफॉर्म नहीं करती तो बेटा उसके लिए क्या कुछ होगा। हमने पढ़ा कि कॉन्ट्रैक्ट होता ही वही है जो इन्फोर्सेबल बाय लॉ हो, मतलब इन्फोर्सेबल बाय लॉ हुए बगैर कोई कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं होता। तो इन्फोर्सेबिलिटी से मुराद क्या होता है कि अगर कोई पार्टी जो है वो डिफ़ॉल्ट कर रही होती है तो बाय लॉ उसको इन्फोर्स कराया जा सकता है। तो आज का हमारा टॉपिक है बेटा कि अगर कोई पार्टी इनकार कर देती है परफॉर्मेंस से, ब्रीच कर देती है कॉन्ट्रैक्ट की, तो उसका क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, दूसरी पार्टी को क्या डैमेजेस मिलेंगे, उनके नाम क्या होते हैं एंड वो कब कब अवार्ड किए जाते हैं। ठीक है, तो आज हम पढ़ेंगे कंपनसेशन फॉर लॉस और damages caused by the breach. तो किस तरह के डैमेजेस दिए जाते हैं जब कोई कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच होता है, जब कोई एक पार्टी जो है वो परफॉर्म नहीं करती या दोनों पार्टीज परफॉर्म नहीं करती। तो बेटा नॉर्मली फर्स्ट टाइप के जो डैमेजेस दिए जाते हैं वो होते हैं ऑर्डिनरी डैमेजेस। ऑर्डिनरी डैमेजेस क्या होते हैं बेटा, जो यूजुअल कोर्स ऑफ बिजनेस में नॉर्मली अराइज होते रहते हैं। मतलब ये वो डैमेजेस होते हैं जब पार्टीज कॉन्ट्रैक्ट में इंटर होती हैं तो वो लिखती नहीं है कॉन्ट्रैक्ट में कि भाई अगर किसी ने परफॉर्म ना किया तो इतना डैमेज देना पड़ेगा, ये लिखा हुआ नहीं होता, नंबर वन। नंबर टू, दोनों पार्टीज को इसके बारे में कोई एज सच पता भी नहीं होता, ठीक है, कि भाई अगर ये परफॉर्म ना हुआ कॉन्ट्रैक्ट, और इनकी इंटेंशन भी नहीं होती ऐसी, क्योंकि ये नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में जो ट्रांजैक्शन हो रही होती है उसमें। तो लिहाजा इस केस में जब कोई शख्स जो है वो परफॉर्म करना छोड़ देता है, मिसाल के तौर पे मैं एक शुगर डीलर हूँ, मतलब मैं चीनी जो है वो फैक्ट्री से लेता हूँ और आगे कस्टमर को सेल करता हूँ, तो ये मेरा एक पुराना काम उसके साथ चल रहा है। तो लिहाजा मैंने एक न्यू कॉन्ट्रैक्ट किया फैक्ट्री के साथ, जी मुझे दो सौ बोरी चाहिए क्योंकि मैंने मार्केट में सेल करना है वन थाउजेंड पर बोरी के हिसाब से, ठीक है। अब ड्यू डेट के ऊपर कंपनी या फैक्ट्री मुझे ये बोरियां नहीं देती तो इसके लिए मैं अदालत में चला जाता हूं, तो अदालत मुझे जो डैमेजेस देगी वो ऑर्डिनरी डैमेजेस कहलाएंगे। ये डैमेजेस किस तरह कैलकुलेट होते हैं बेटा कि उस वक्त जो मार्केट प्राइस है, से कि मार्केट प्राइस जो है वो बारह सौ पर बोरी है और मेरा कंट्रैक्ट हज़ार पर बोरी का था, तो दो सौ पर बोरी का जो मुझे लॉस हो रहा है ये ऑर्डिनरी डैमेजेस के तौर पर कोर्ट मुझे अवार्ड कर देगी। तो लिहाजा ये वो डैमेजेस होते हैं जो हम एज आ कॉन्ट्रैक्ट के अंदर लिखते भी नहीं हैं, हमें पता भी नहीं होता और हमारे नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में ये आ रहे होते हैं, तो इनको ऑर्डिनरी डैमेजेस कहा जाता है।
उसके बाद बेटा special damages, step special damages ये बेटा वो डैमेजेस होते हैं जो पार्टीज को पता होता है at the time of entering into a contract. मिसाल के तौर पे मैंने शुगर फैक्ट्री के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया जी, मुझे 200 बोरी जो है वो आप दे दें हज़ार रुपए के पर, ए, पर बोरी के हिसाब से, और आपको पता है कि अगर आपने उस दिन मुझे ना दी तो मुझे 200 पर बोरी का लॉस हो जाएगा। तो लिहाजा दोनों पार्टीज़ को अगर पता होता है कि इन केस के अगर ब्रीच होती है और डैमेजेस अराइज होते हैं तो उन डैमेजेस को स्पेशल डैमेजेस कहा जाता है। When a contract has been broken, the party who suffers by such breach, कि उस ब्रीच से जो पार्टी अफेक्ट हुई है, is entitled to receive the party who has broken the contract. जिसने कंट्रैक्ट तोड़ा है उससे वो रिसीव कर सकती है कंपनसेशन जो उसको डैमेजेस हुए हैं। विच द पार्टीज न्यू, जो कि पार्टीज जाती, जानती थी जब कॉन्ट्रैक्ट हुआ। तो स्पेशल डैमेजेस कौन से होते हैं बेटा? होते ये भी वो डैमेजेस हैं जो नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में हो रहे होते हैं, लेकिन इसके बारे में पार्टीज ऑलरेडी जानती होती हैं कि भाई इतना लॉस मुझे हो जाएगा अगर तुमने मुझे ना दिया तो। ठीक हो गया। जबकि ऑर्डिनरी डैमेजेस क्या हैं, इसके अंदर ना तो लिखती हैं एंड ना ही वो जानती हैं एंड ना ही कोई इस तरह का मसला पहले ऑलरेडी हो रहा होता है, एक कंटिन्यूइंग नेचर के कॉन्ट्रैक्ट चल रहे होते हैं। तो इसके डैमेजेस फेयर मार्केट वैल्यू के ऊपर होंगे और ये वो डैमेजेस होंगे जो पार्टीज जानती होंगी, जो उनको पता होगा जितने डैमेजेस होंगे। उसके बाद बेटा रिमोट या इनडायरेक्ट लॉसेज, ये वो लॉसेज होते हैं बेटा, या डैमेजेस होते हैं। मिसाल के तौर पे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि आपने एक टैक्सी कराई और टैक्सी वाले को कहा जी आप मुझे जहाज़ तक, मैंने एयरपोर्ट पहुंचना है अगले थर्टी मिनट में, क्या आप मुझे पहुंचा दोगे? अगर आपने ना पहुंचाया तो भैया मुझे दो करोड़ रुपए का लॉस हो जाएगा, ट्वेंटी मिलियन का लॉस हो जाएगा। वो टैक्सी वाला कहता है जी ठीक है, तो आप बैठ जाते हैं, टैक्सी ट्रैफिक में फंस जाती है, टायर पंचर हो जाता है, कुछ भी होता है, आप लेट हो जाते हैं और आपको दो करोड़ का डैमेज हो जाता है। ये आपको एक इनडायरेक्ट लॉस हुआ बेसिकली उसके टैक्सी वाले के साथ डील करने में। अब बेटा ये दो करोड़ का डैमेज टैक्सी वाले से रिकवर करना बहुत ही रिमोट है, मतलब बहुत ही रिमोट है, ये उससे रिकवर नहीं किया जा सकता। तो लिहाजा इस तरह के नॉर्मली लॉसेस जो है वो रिकवर नहीं किए जाते, बल्कि नॉर्मल कंपनसेशन जो है वो अ, अ, अदालत उसको दे सकती है। नॉर्मल कंपनसेशन क्या है कि भाई जहाज़ की टिकट के पैसे उसे दे दो जो उसके वेस्ट हुए हैं, या उसका किराया उसे वापस कर दो, तो नॉर्मल लॉसेज जो है उसको दे देते हैं। Such compensation is not to be given for any remote and indirect losses or damage sustained by reason for the breach. There may be losses which clearly result from the defendant's breach. कि भाई ये पता होता है, हमें पता है कि ये लॉस ऐसा है जो टैक्सी वाले की गलती से ही हुआ है, लेकिन बहुत रिमोट है कि ये उससे रिकवर हो पाए, तो लिहाजा उसके लिए नॉर्मल डैमेजेस गोल्ड जो है वो उसको अवार्ड कर देती है, इनको रिमोट डैमेजेस कहा जाता है। उसके बाद बेटा जो क्वाजाई कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, इनमें अगर क्वाजाई कॉन्ट्रैक्ट कौन है, हम चैप्टर एट में पढ़ चुके हैं, वो जो सप्लाई ऑफ नेसेसिटीज वगैरह और वो वाले जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं जो इंप्लाइड बाय लॉ होते हैं, उसके अंदर अगर कोई पार्टी ब्रीच करती है तो उसमें भी जो डैमेजेस दिए जाएंगे वो नॉर्मल एक क्वाजाई कॉन्ट्रैक्ट को नॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट कंसीडर करते हुए जो डैमेजेस आएंगे वही दिए जाएंगे, चाहे वो स्पेशल में आ रहा हो चाहे वो ऑर्डिनरी डैमेजेस में आ रहा हो। तो लिहाजा क्वाजाई कॉन्ट्रैक्ट के जो डैमेजेस होते हैं वो भी बिल्कुल सिमिलर होते हैं जिस तरह के बाकी कॉन्ट्रैक्ट की ब्रीच से जो डैमेजेस आते हैं।
अच्छा, अब अगर एक शख्स को कॉन्ट्रैक्ट के साथ आपने परफॉर्म किया, कॉन्ट्रैक्ट तो परफॉर्म हो गया, लेकिन वो इतनी अजियत से परफॉर्म हुआ कि आपको इनकन्वीनियंस हुई, मेंटली आपको टॉर्चर हुआ, मेंटली आप डिस्टर्ब हुए। मिसाल के तौर पे एक शख्स के साथ आपका कॉन्ट्रैक्ट था कि जनाब आपने मुझे ये चीज़ें सप्लाई करनी है, वो भाई कभी एक दे रहा है, कभी दो रहा है, कभी फ़ोन नहीं उठा रहा, कभी बात नहीं कर रहा, चीज़ रिप्लेस नहीं कर रहा, आपको मेंटली तौर पे बहुत टॉर्चर हो रहा है। तो लिहाजा इससे इस सूरत में भी आप डैमेजेस जो होते हैं फॉर इनकन्वीनियंस क्लेम कर सकते हैं। ये क्या होते हैं? In estimating the loss or damages arising from the breach of contract, the means which excited existed of remedying the inconvenience caused by non-performance of the contract must be taken into the account. तो लिहाजा जब भी किसी शख्स को नॉर्मली डैमेजेस दिए जा रहे होंगे, चाहे ऑर्डिनरी या स्पेशल डैमेजेस हैं, उसमें अगर आपको कोई इनकन्वीनियंस भी हुई है तो वो भी काउंट में लेके अदालत वो वाली भी डैमेजेस देगी। It is the duty of the aggrieved party to take all reasonable steps to mitigate the loss caused by the breach, and it cannot be claimed compensation for the loss which could reasonably have been avoided. कि देखो भाई, दोनों पार्टीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उनको जो डैमेजेस हो रहे हैं उनको कम से कम करने की कोशिश करें। मिसाल के तौर पे मैंने शुगर फैक्ट्री के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, जी मुझे हज़ार बोरी जो है वो आप दे, हज़ार रुपए के हिसाब से दो सौ बोरी दे, उन्होंने मुझे नहीं दिया। अब मार्केट के अंदर रेट बारह सौ चल रहा है, अब मैं एक और जगह से मुझे ग्यारह सौ के हिसाब से बोरी मिल रही है, वो मुझे ऑफर हुई है, मैं कहता हूँ कि नहीं मैं क्यों आपसे ग्यारह सौ के हिसाब से लूँ, मैं तो भाई इसी से ही हज़ार वाले के ऊपर कंपनसेट करूंगा, दो सौ का डैमेजेस लूँगा। हालांकि आप यहाँ इसके साथ कंट्रैक्ट करके आप एक सौ का लॉस बचा सकते थे। तो अदालत कहेगी कि ये आपकी जिम्मेदारी थी, आप इस लॉस को कम से कम करें, अगर आपने नहीं किया तो आपको ये वाला डैमेजेस नहीं दिया जाएगा, आपको सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ पर बोरी के हिसाब से डैमेजेस दिए जाएंगे। तो लिहाजा जब भी किसी शख्स को ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के केस में नॉर्मल डैमेजेस मिल रहे होंगे, वहां पे अगर उस शख्स को कोई इनकन्वीनियंस भी हुई है तो वो वाले भी एस्टिमेट अंदर डाल के अदालत डैमेजेस अवार्ड कर देती है। इसी तरह अगर कोई पार्टी वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट के अंदर है और वो कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर रही है, ठीक है, मतलब a person who rightfully rescinded a contract, के कॉन्ट्रैक्ट ऐसा था जो वाइडेबल हो गया किसी भी वजह से, undue influence, coercion, non performance या restriction on performance, restrictive performance वगैरह वगैरह वगैरह, किसी भी वजह से वाइडेबल हुआ और एक पार्टी उसको रिसाइंड या कैंसिल कर देती है, तो वो पार्टी इंटाइटल्ड है कि वो कंपनसेशन ले सकती है जितना कि उसको लॉस हुआ है कंट्रैक्ट ना परफॉर्म करने की वजह से। अच्छा अच्छा दूसरा क्या है बेटा कि नॉर्मली क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एक पेनल्टी क्लॉज डाली जाती है। क्यों? ताकि कॉन्ट्रैक्ट को इन्फोर्स कराया जा सके। मिसाल के तौर पे मैंने गाड़ी का कॉन्ट्रैक्ट किया सेल करने का बिलाल को, मैंने कहा जी मैं आपको गाड़ी दस लाख रुपए में सेल करूंगा, और बिलाल कहता है जी अगर आपने गाड़ी दस लाख रुपए मुझे सेल ना की, आपने कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच किया, तो मैं आपसे बीस लाख रुपए की पेनल्टी लूंगा।
तो लिहाजा स्टिपुलेटेड क्लॉज जो है वो पेनल्टी स्टिपुलेशन, पेनल्टी क्लॉज जो है वो किसी भी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर डाली जा सकती है। लेकिन लॉ कहता है कि पेनल्टी चाहे आप जितनी मर्जी लिख लें, लेकिन अनरीजनेबल नहीं होनी चाहिए। अगर आपने अनरीजनेबल पेनल्टी लिख दी है तो लॉ सिर्फ आपको रीजनेबल पेनल्टी जो है वो अवार्ड करेगा। तो लॉ क्या कहता है, पार्टीज जो है वो किसी किस्म की पेनल्टी क्लॉज डाल सकते हैं जो कि पेबल होगी एज अ डैमेजेस। लॉ कहता है कि कोई भी ऐसी पेनल्टी क्लॉज जो कि एक्स्ट्रावेजेंट या डिसप्रोपोर्शनेट हो, मतलब अनरीजनेबल हो, तो भैया वो अवार्ड नहीं होगी। कोर्ट क्या करेगी, सिर्फ रीजनेबल कंपनसेशन जो है वो अवार्ड करेगी, इररिस्पेक्टिव ऑफ that कि उन्होंने पेनल्टी क्लॉज में कितना कुछ लिखा है। तो लिहाजा पेनल्टी क्लॉज या स्टिपुलेटेड पेनल्टी क्लॉज डाली जा सकती है, स्टिपुलेट की जा सकती है पेनल्टी क्लॉज, लेकिन डैमेजेस जो उसके अगेंस्ट में मिलेंगे वो रीजनेबल ही होंगे, अनरीजनेबल नहीं होंगे। इस तरह इंटरेस्ट भी एज अ पेनल्टी क्लॉज डाला जा सकता है। मिसाल के तौर पे मैंने किसी को लोन दिया, उसने कहा जी मैं इकतीस दिसंबर को आपको वापस कर दूंगा। मैंने कहा जी अगर आपने इकतीस दिसंबर को वापस ना किया तो फिर डेली के बेस पे वन परसेंट इंटरेस्ट आपको पे करना होगा। तो लॉ कहता है कि ये वाली आप क्लॉज डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये बेटा डैमेजेस हैं किसके, in case of breach of contract. तो अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच होता है तो किस तरह, कितने तरह के डैमेजेस मिलते हैं, ऑर्डिनरी, स्पेशल, दो तरह के डैमेजेस होते हैं। रिमोट डैमेजेस कौन से होते हैं बेटा, वो वो वाले डैमेजेस होते हैं जो नॉर्मली रिकवर नहीं हो सकते, ठीक है। Ordinary damages ordinary course of business में होते हैं, स्पेशल डैमेजेस जो पार्टी जानती होती है। क्वाज़ाई कॉन्ट्रैक्ट में भी वही डैमेजेस मिलते हैं जो नॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट की ब्रीच के तौर पे मिलते हैं। इसके अलावा अगर इनकन्वीनियंस वगैरह हुई है किसी को एक कॉन्ट्रैक्ट की ब्रीच में, तो वो वाला भी डैमेजेस रिकवर किया जा सकता है, उनको कहते हैं remedy for inconvenience. Penalty clause डाली जा सकती है, लेकिन पेनल्टी क्लास के ऊपर कंपनसेशन जो है वो रीजनेबल मिलेगी, अनरीजनेबल कंपनसेशन नहीं मिलेगी। और इसी तरह इंटरेस्ट पेनल्टी क्लॉज भी as a increased interest penalty clause भी डाली जा सकती है, लॉ कहता है ये भी आप डाल सकते हैं। तो ये हमारा बेटा चैप्टर नाइन जो है वो breach of consequences of breach of contract है। छोटा सा है बिल्कुल, एक दो पेजेस का है, इसको रटा मार लें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें से क्वेश्चन लाजमी एक कदा आना है। नॉर्मली वो आपसे स्पेशल डैमेजेस या इनकन्वीनियंस के डैमेजेस के बारे में पूछता है, इसमें से केस स्टडी वो बनाता है। और मेजॉरिटी तौर पे जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अंदर केस स्टडीज आते हैं वो परफॉर्मेंस में से और डैमेजेस में से आते हैं। तो इनको आपने याद करना है, बुक में मौजूद तमाम एग्जाम्पल्स आपने एक बार पढ़नी है, उनको सॉल्व करना है, तो ये आपका प्रॉपर तैयार हो जाएगा। ठीक हो गया बच्चा? ठीक है बच्चे, चलो जी, तो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में। चैप्टर टेन हमारा लास्ट चैप्टर है, उसको हम पढ़ेंगे। तो अल्लाह ताला आप सबको अपनी ज़ुबान में रखे बच्चा। अल्लाह हाफिज़।